मेडगेट टुडे मैगजीन ने प्रस्तुत किए MT India health care awards 2013, जिसमें इंडियाज बेस्ट डॉक्टर्स में डॉक्टर दीपक अरोड़ा को बेस्ट सेक्सोलॉजिस्ट के अवार्ड से नवाजा गया।
सेक्स समस्याओं का सही समाधान मेरे साथ।
नमस्कार, सेक्स समाधान में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूं सनी वालिया। आज की तनाव भरी जीवन शैली के कारण सेक्स समस्याएं होना आम हो गया है और इससे सेक्सुअल लाइफ भी प्रभावित होती है। लेकिन ज़्यादा दिक्कत तब होती है जब कोई इन प्रॉब्लम्स को छुपाता है और ये परेशानी बढ़ जाती है। तो ऐसा बिल्कुल ना करें, डॉक्टर से या फिर सेक्स काउंसलर से कंसल्ट ज़रूर करें। आज के प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं। इन दिनों हम उन सेक्स संबंधी समस्याओं पर चर्चा कर रहे हैं जो काफ़ी आम है। इन्हीं में से एक है erectile dysfunction, यानी कि पेनिस में तनाव की समस्या। चलिए आज की चर्चा को शुरू करते हैं और आज जानेंगे कि कौन-कौन सी गलत आदतों, ड्रग्स के इस्तेमाल से ये परेशानी हो सकती है और क्या है परफॉर्मेंस एंजाइटी। हमारे साथ मौजूद हैं USA certified clinical sexologist doctor Deepak Arora, जो सिर्फ एक सेक्सोलॉजिस्ट ही नहीं है, वो इंडिया के पहले ऑनलाइन सेक्स क्लिनिक के फाउंडर भी हैं। उनका ऑनलाइन क्लिनिक जो उनकी वेबसाइट www.draroras.com पर है, जिसके माध्यम से दुनिया के किसी भी कोने में मरीज घर बैठे-बैठे डॉक्टर अरोड़ा से संपर्क कर सकते हैं और अपनी समस्या का समाधान पा सकते हैं। डॉक्टर साहब, आपका स्वागत है।
जी, थैंक यू.
इन दिनों हम चर्चा कर रहे हैं erectile dysfunction पर, जिसमें कहा जाता है कि पेनिस में तनाव की समस्या होती है।
Yes.
इसमें मेडिसिन जो होती हैं या फिर कोई किसी बीमारी की मेडिसिन का सेवन कर रहा है, उनका कितना Side Effect होता है, उनका कितना रोल होता है इसमें?
सनी, अक्सर हम देखते हैं कि जब बहुत सारी अलग-अलग अलग-अलग प्रॉब्लम्स पेशेंट्स को होती हैं और वो अपने डॉक्टर से इलाज करवा रहे होते हैं, तो कई बार उनको बीच में ऐसा लगने लग जाता है कि उनके इरेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है। अब वो समस्याएं कौन-कौन सी होती हैं, like hypertension, high blood pressure की जो मेडिसिन्स चल रही हैं, कुछ अदर कार्डियक प्रॉब्लम्स की मेडिसिन्स, किसी को ज़्यादा यूरिन लाने वाली जो मेडिसिन्स दी जाती हैं वो मेडिसिन्स, स्टीरॉइड्स हैं इसमें, एंटी डिप्रेसेंट्स हैं, कैंसर्स की कुछ मेडिसिन्स हैं, इन सारी मेडिसिन्स के Side Effect से erectile dysfunction का प्रॉब्लम हो सकता होता है। बट मेक श्योर कि आपको अपनी कोई भी दवा अपने डॉक्टर से पूछे बिना बिल्कुल नहीं रोकनी, क्योंकि आपकी ज़िंदगी में सेक्स से ज़्यादा ज़रूरी है आपका अपना ज़िंदा और तंदुरुस्त रहना। अगर आप किसी ऐसी प्रॉब्लम के लिए अपना इलाज करवा रहे हैं जो आपके लिए लाइफ थ्रेटनिंग ड्रग है, लाइफ, लाइफ थ्रेटनिंग डिजीज़ है, उस डिजीज के अंदर अगर आप सिर्फ ये सोच के कि erectile dysfunction होगा इसके इलाज से और आप दवा बंद कर देंगे तो आपकी ज़िंदगी पे आफत आ सकती है। अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है, आप अपने डॉक्टर से जाके शेयर कीजिए कि डॉक्टर साहब मुझे इस इस तरीके, जब से मैं ये पर्टिकुलर दवा ले रहा हूँ, इस दवा के सेवन से मुझे ऐसा लगता है कि I am facing problem in my erection. अपनी मर्जी से दवा मत रोकिएगा, बट हाँ मेक श्योर जब भी आप ऐसी दवाएं ले रहे हैं, एंटी डिप्रेसेंट्स हैं, स्टीरॉइड्स हैं, यूरिन के लिए मेडिसिन्स हैं, कार्डियक प्रॉब्लम के लिए मेडिसिन्स हैं, डायबिटीज़ के लिए हैं, हाइपरटेंशन के लिए हैं, ये सारी चीज़ों की दवा लेते समय आप थोड़ा ध्यान रख सकते हैं। और इवन जब डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब कर रहे हैं मेडिसिन्स, आप उस टाइम भी डॉक्टर से इस बात को शेयर कर सकते हैं कि सर इससे आपको जो आप दवाएं लिख रहे हैं इससे मुझे किसी भी तरीके की इरेक्शन में प्रॉब्लम तो नहीं आने लगेगी, सो that उस टाइम भी डॉक्टर थोड़ा इस बारे में सचेत होकर आपको प्रिस्क्राइब कर देंगे।
तो यहाँ पर सिम्टम्स की अगर हम बात करें, कब जाए जो पेशेंट्स हैं या फिर मरीज़ हैं, अगर चाहे वो डायबिटीज़ के हों या फिर किसी और परेशानी के, कब उन्हें डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए, कैसे ये महसूस होगा कि कोई परेशानी erectile dysfunction के जैसे हो रही है?
ये बड़ा इजी होता है यार। The moment they are trying to get indulged in physical intimacy, they are trying to have sex, and the person feels कि I am not getting that hard erection which I used to get. जिस तरीके का हार्ड इरेक्शन मुझे होता था, आज लगता है ऐसा वो इरेक्शन नहीं है मुझे। अगर इरेक्शन आ रहा है तो प्रॉब्ली जब मैं कॉन्डम चढ़ाने लगा हूं उस टाइम पे वो जा रहा है, या even without condom, even after penetration, they start losing erection, they start realizing कि वो रिजिडिटी नहीं है। सो पेनिस की जो आपकी इरेक्शन है उसको आपको अंडरस्टैंड करने में टाइम नहीं लगता है, because you know कि आपकी परफॉर्मेंस कैसी होती थी ऑलरेडी। और अगर आज आपको लग रहा है कि ये इरेक्शन उस लेवल का नहीं है तो it's very easy to understand, but इसमें पैनिक मत कीजिएगा। ये ना हो कि एक रात आपको लगा कि यार ये तो प्रॉपर नहीं था और अगली सुबह आप डॉक्टर के पास दौड़ रहे हैं या अगली सुबह परेशान है कि जी ऐसे ऐसे erectile dysfunction हो गया। हो सकता है कि उस पर्टिकुलर रात को आप फिजिकली पूरी तरीके से फिट नहीं फील कर रहे थे, आप पूरे दिन के कामकाज से थके हुए हैं, आप मेंटली फ्रेश नहीं हैं, आपका मूड नहीं है पूरी तरीके से सेक्स का, और आप अपने सिर्फ शायद अपने पार्टनर के मन के लिए करना चाह रहे हैं। If she is willing to have sex and हो सकता है आप उसके लिए करना चाह रहे हो, तो हो सकता है उस हालात में भी आपको ऐसा लगे। अगर आपको ऐसा लगा कि आपको इरेक्शन में प्रॉब्लम आ रहा है, आप पैनिक मत कीजिए, आप अपने आप को तसल्ली से वॉच कर लीजिए, बिल्कुल कूल काम कंफर्टेबल एटमॉस्फेयर में you keep on trying sex again and again. अगर आपको लगता है कि कुछ रेगुलर अटैम्प्ट्स में you are again facing the failure, even जब आप उसको नहीं सोच रहे हैं तो भी आपको फेलियर आ रहा है, फिर आप डेफिनेटली डॉक्टर से जाके बात कीजिए और उनको क्लियर बताइए। कई बार होता है कि लोग डॉक्टर को कैसे जाके बताऊंगा यार, अब यार डॉक्टर ने तो हाइपरटेंशन के लिए दवा लिखी थी, अब डॉक्टर को ये कहूँ कि डॉक्टर साहब तो मेरे पेनिस में भी प्रॉब्लम आने लग गई है। भाई अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो डॉक्टर ही आपकी हेल्प करेंगे ना। आप कोई दवा ले रहे हो, go and discuss with your doctor without any hesitation.
तो सेक्स समाधान में आज हम बात कर रहे हैं erectile dysfunction पर। फिलहाल हमें रुकना होगा एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद जल्द लौटेंगे।
Doctor Deepak Arora USA certified clinical sexologist हैं और इंडियाज बेस्ट सेक्सोलॉजिस्ट के अवार्ड से सम्मानित हैं। अब पाइए erectile dysfunction यानी नपुंसकता, प्रीमैच्योर इजैकुलेशन यानी शीघ्र पतन, पेनिस साइज, सेक्स में रुचि ना होना, सेक्स करते समय दर्द का होना जैसी सभी सेक्स संबंधी समस्याओं का समाधान डॉक्टर दीपक अरोड़ा से। यही नहीं, अब किसी भी सेक्स संबंधी समस्या के लिए पाएं ऑनलाइन कंसल्टेशन www.draroras.com पर। Dr Aroras dot com India की number one online sexual health consultation website है। गोपनीयता की 100% गारंटी। संपर्क करें।